सकते हो। ऐसे टाइप्स के क्यों बोल रही हूँ? इससे पहले ही मैंने अपना हेयर वॉश किया है एंड इससे पहले ये मास्क मैंने अप्लाई किया है अपन सी। बहुत ज़्यादा ही प्यार हो जाने वाला, लेकिन फिर भी होता है। ये नॉर्मल चीज़ें हैं। Guys welcome back to my channel miss ria's beauty. तो आप सब लोग अच्छे होंगे और मेरा चेहरा पहली बार देख रहे हो तो please do subscribe to my channel and press the bell icon. और मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हो, उसकी लिंक मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी। और हाँ, मेरा एक फेसबुक का पेज भी है, वहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, वो पर्सनली आपकी चॉइस है। और स्टार्ट करने से पहले एक बात बता दूँ कि बहुत दिनों के बाद मैंने आप लोगों के साथ, शायद एक महीना हो गया है कि मैं शॉर्ट्स ही ज़्यादा डाल रही थी क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। एक्चुअली खुद के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रही थी जिससे आप लोगों को हेल्प मिल सके, दैट्स वाई. तो इसलिए वो सारी चीज़ें करते करते एक महीना कब चल गया पता भी नहीं चला। तो वो सारी चीज़ें करते करते थोड़ा सा वक्त लग गया और बहुत टाइम बाद आप लोग साथ एक बड़ा वीडियो मैं शेयर करी हूँ। चीज़ आप लोग जैसे सपोर्ट कर रहे हो ना, वो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लग रही है, तो आप लोग वैसे ही सपोर्ट करते रहो। और एक चीज़ है, आज बैकग्राउंड के साथ मेरा ड्रेसअप थोड़ा सा मैचिंग हो गया है और जो ये पूरा मेकओवर है वो आप लोगों को पसंद हो तो वो इससे पहले शायद ये या इसे के बाद आपको चैनल में देखने को मिल जाएगा, शॉर्ट्स में ही देखने को मिल जाएगा कि ये मेकओवर मैंने कैसे किया है। तो पसंद आए तो लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। स्टार्ट कर रही है इसे video, let's get started. So title और थंबनेल देख के आपको पता चल ही गया होगा कि आज किस टॉपिक में वीडियो होने वाला है। आज मैं एक DIY आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको बेनिफिट्स मिलेगा वो काउंटिंग के बाहर है, ठीक है। तो आप वो चीज़ ट्राई कर सकते हो। तो पहले इंग्रेडिएंट्स जो जो लेना है वो पहले देख लो।
मेथी दाना या फेनुग्रीक सीड्स चाहिए, दही चाहिए और कोकोनट ऑयल।
तो इंग्रेडिएंट्स देख लिया। ऐसा ही इंग्रेडिएंट्स देने के बाद आप ऐसे ही टाइप्स के बाल पा सकते हो। ऐसे टाइप्स के क्यों बोल रही हूँ, इससे पहले ही मैंने अपना हेयर वॉश किया है एंड इससे पहले ये मास्क मैंने अप्लाई किया है अपने हेयर पे। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा दिख रहा है और कितना ग्लॉजी भी दिख रहा है। You can see.
तो आपको ऐसा ग्लॉजी ठीक ठाक और एक्चुअली में हम लोगों को जैसा हेयर चाहिए कि हेल्दी हो हेयर और वो ज़्यादा टूटे ना, हेयर फॉलिंग ज़्यादा ना हो, हेयर स्काल्प में जो भी सारे प्रॉब्लम्स हो उससे हम लोगों को छुटकारा मिल जाए। तो इसके लिए आप ये रेमेडी को फॉलो कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ है, रेडीमेड चीज़ होती है तो वो जल्दी जल्दी हो जाती है, लेकिन ये DIY है तो इसमें आपको थोड़ा सा मेहनत देना पड़ेगा। मेहनत नहीं दोगे तो मेहनत का फल कैसे मिलेगा, है ना। तो इसमें इंग्रेडिएंट्स आपको जो लग रहा है वो है मेथी का दाना, जो फेनुग्रीक सीड्स है वो, दही और कोकोनट ऑयल जो ऑप्शनल है, आपको यूज़ करना है। मतलब आपका हेयर ज़्यादा ड्राई हो तो आप यूज़ कर सकते हो, आपका हेयर ज़्यादा ड्राई ना हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो। हेयर जब मैं शैम्पू कर रही थी उससे पहले मेरा हेयर थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई था, क्योंकि कुछ दिनों से प्रॉपर नहीं केयर कर पा रही थी और कुछ दिनों से डस्ट भी ज़्यादा हो रहा था, इसलिए बाहर जाना पड़ रहा था। दैट्स वाई इसलिए तो मैंने कोकोनट ऑयल मिक्स किया था। वो आप लोगों के ऊपर करना है या नहीं। तो फेनुग्रीक सीड्स के बारे में क्या बताऊँ वही सोच रही हूँ, क्योंकि इसके बारे में बहुत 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 सारे बेनिफिट्स हैं आपके हेयर के लिए, आपके हेयर की ग्रोथ के लिए। हेयर फॉलिंग आपको ज़्यादा हो रही है तो आप उसको रिकवर करने के लिए, हेयर फॉलिंग को कम करने के लिए उसको यूज़ कर सकते हो। और उसको यूज़ करने के बाद आपको एक चीज़ मैं रेकमेंड कर सकती हूँ कि आपको और कुछ चीज़ अच्छा नहीं लगने वाला है, ठीक है। और DIY क्या होता है, इसमें केमिकल नहीं होता, आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, रेगुलरली इसको यूज़ करना पड़ता है, उसके बाद आपको रिज़ल्ट मिलता है। लेकिन केमिकल में आपका हेयर डैमेज भी हो सकता है, ठीक है। ऐसे जब मैं अपने हेयर को देखती हूँ ना, फील करती हूँ किसी भी पैक को यूज़ करने के बाद, तभी सोचती हूँ कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, क्योंकि मुझे इतना अच्छा रिज़ल्ट मिला है तो आप लोगों के साथ क्यों नहीं, है ना। तो आपको देख भी, आप लोग देख भी सकते हो कि मेरा हेयर अभी कितना अच्छा एंड कितना मतलब फ्लेक्सिबल हो चुका है, जो मैं कहीं भी ऐसा ऐसा करूँ। और एक चीज़, जो लोग मुझे बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हो उनको पता होगा कि मैं हेयर जिस दिन वॉश करती हूँ उस दिन मैं हेयर को कॉम्ब नहीं करती हूँ। तो ये जो रिज़ल्ट मिला है, ये रिज़ल्ट मेरा पूरा ही हेयर वॉश करने के बाद है। ये कैसे होता है, ये चीज़ एक ट्रिक है। जब भी आप कोई भी मास्क यूज़ करो, ऑयलिंग करो हेयर में, जो भी करो, उसके पहले आप कॉम्ब करना है, ठीक है। उसके बाद ही आप उसको यूज़ करो, तो उससे क्या होता है, उसके बाद ज़्यादा बाल उलझते भी नहीं है, शैम्पू करने के बाद ज़्यादा मतलब टूटते भी नहीं है। और ऐसे हेयर पा सकते हो मतलब बिना कोम किए, <laughs> ठीक है। तो जब भी है तो फेनुग्रीक सीड्स के बारे में बात करी थी, वो सीड्स एक्चुअली आपके हेयर को ग्रोथ करने में, हेयर फॉलिंग को कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और एक चीज़, आप गर्मी के टाइम में, क्योंकि क्योंकि अभी गर्मी पड़ चुकी है, ठीक है, तो गर्मी के टाइम में आप जब भी इसको यूज़ करो, मैं रिकमेंड करूँगी कि इसके अंदर आपको कुछ ठंडा देना है, या तो फिर आप सिर्फ फेनुग्रीक सीड्स या मेथी का दाना जो भी बोलते हो वो यूज़ करो, तो आपको उसको आधा घंटा ही या पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट या आधा घंटा ही आपको हेयर में स्टे करने देना है एंड वॉश इट, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो इसलिए गर्मी के टाइम में आप जब यूज़ करोगे, मैं रिकमेंड करूँगी कि आधा घंटा या पंद्रह मिनट स्टे करने दो हेयर में एंड वॉश इट. उसमें ही उन, उसका जो जो काम है वो आपके हेयर में हो चुका होगा, तो इसलिए आप धो सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसका सेकंड इंग्रेडिएंट्स है दही। जो स्कल्प में कोई भी प्रॉब्लम हो, आपके स्कल्प में बहुत टाइम से प्रॉब्लम चल रहा है, या तो फिर बहुत टाइम स्कल्प में डैंड्रफ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, स्कल्प में बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, इससे रेडनेस हो जाता है, या तो फिर कभी-कभी ब्लीडिंग भी हो जाता है, तो आप नॉर्मली इसको सिर्फ, मैं बोलूँगी एक बार सिर्फ दही को, सिर्फ दही को आप हेयर मास्क की तरह रखो, एक घंटा या आधा घंटा रखो, उसके बाद वॉश अप कर दो। जो रिज़ल्ट आपको मिलेगा ना, वो चीज़ देखने लायक होगा। और इसके ऊपर स्पेसिफिकली मैं एक वीडियो डालने वाली हूँ, वो थोड़ा सा बाद में डालूँगी, तो आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि आपको लगता है, लग सकता है कि ये तो सिर्फ बोल रही है तो मैं क्यों ट्राई करूँ, दैट्स वाई तो ट्राई कर लूँ, उसके बाद आप ट्राई करके देखो। और दही में जो एंटीबैक्टीरियल जो काम करता है, वो चीज़ आपके हेयर में जो जो सारी प्रॉब्लम्स होंगी उनको दूर करने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ मेथी दाना के साथ दही को पहले मिक्स कर लिया है, उसके बाद ही मैंने यूज़ किया है। इसके लिए मैंने इसको आधा घंटा या 45 मिनट्स मैंने रखा है, उसके बाद मैंने वॉश ऑफ कर लिया है। आप लोग देख सकते हो कि इससे पहले ही मैंने ये वाला मास्क यूज़ किया था और रिज़ल्ट कितना अच्छा है। फ्रीजीनेस जो था हेयर में वो पूरा चल गया है। मैंने अभी भी कोई भी सीरम यूज़ नहीं किया है। इसमें ही कितना सॉफ्ट एंड कितना मतलब कंफर्टेबल है, आप ऐसे भी ऐसे भी कर सकते हो तो उलझता नहीं है। पेस्ट को कैसे या मास्क को कैसे आपको प्रिपेयर करना है,
तो पहले आपको मेथी दाना को एक बॉल में ले लेना है और उसको आपको ओवरनाइट सोक करने देना है।
तो वो हो जाने के बाद आपको उसको एक मिक्सी जार में मिक्स कर लेना है, नहीं तो ठीक से आपको हेयर में अप्लाई करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसमें एक्स्ट्रा जो पानी बचेगा वो भी आपको उसमें ही दे देना है जब ब्लेंड करना है। उसके अंदर ही आपको दही को मिक्स करना है और कोकोनट ऑयल ऑप्शनल है, that's why आप इस पेस्ट को बनाने के बाद आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे मिक्सअप आपको कर लेना है। उसके बाद आपको जिस कंटेनर में रखना है रख लो।
इसे प्रिपेयर करने के बाद आपको स्कल्प में नॉर्मली यूज़ करना है, वो भी मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा दे, वो देख लो।
तो आप देख सकते हो मेरे हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई थे तो इसलिए पैक ऐसे ही बना था। उसके बाद मैंने उसमें कोकोनट ऑयल को मिक्स किया था, उसके बाद ही मैंने पूरे हेयर में अप्लाई किया था। तो इसको आप थोड़ा सा और भी वाटर बेसिस कंसिस्टेंट में भी पेस्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही किया था तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है। तो उसके बाद आपको पूरे हेयर में, स्कल्प में इसको अप्लाई कर लेना है। और एक चीज़, ये सीड्स है और ये थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी है, इसलिए क्या होता है आप जब हेयर वॉश कर लेते हो उसके बाद भी आपके हेयर में ये थोड़े थोड़े से दिखते हैं। तो क्या उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप जब कोम करोगे तो आपके सिर से हेयर वॉश कर लेने के बाद आपके हेयर जब ड्राई हो जाएंगे तब आपको कोम करना है। तो तब आपके हेयर में जो भी सारे फेनुग्रीक सीड्स बढ़ जाएंगे वो आपके हेयर से चले जाएंगे। तो मैं जैसे अप्लाई कर रही हूँ पार्टीशन पार्टीशन करते हुए पूरे स्कल्प में आपको यूज़ कर लेना है। और मैंने पहले सामने वाले पोर्शन में यूज़ कर लेने के बाद कैमरा को ऑफ करते हुए पूरे हेयर में अप्लाई कर लिया था और बन भी बना लिया था। उसके बाद आपको कोई भी पैकेट या कुछ भी से आपको उसको रैप करके रखना है, नहीं तो वो ज़्यादा सूख जाएगा तो ज़्यादा अकड़ जाएगा, तो हेयर वॉश करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। इसलिए वो कर लेने के बाद देख सकते हो कि प्लास्टिक भी मैंने लगा लिया है, हेयर को रैप कर लिया है। उसके बाद मैंने रखने के बाद जितना टाइम रखना है उसके बाद वॉशअप कर लिया।
कर लेने के बाद आपको इसको कोई भी पॉलीथीन रैप सूखने नहीं देना है, क्योंकि सूख जाने के बाद ये ज़्यादा अकड़ जाता है। तो क्या होता है, आपको शैम्पू करने के टाइम में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है और वॉश ऑफ करने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, इसलिए आपको इसको ज़्यादा सूखने नहीं देना है। उसको पैक करके रख दो, जितना टाइम आपको रखना है, मतलब 45 मिनट्स आपको रखना है, उसके बाद आपको वॉश ऑफ कर देना है, नहीं तो गर्मी के टाइम है इसलिए मैं बोल रही हूँ। और दही यूज़ कर रहे हो तो वो 45 मिनट्स आप रख सकते हो। और सिर्फ मेथी का कोई भी पेस्ट, कोई भी मास्क यूज़ कर रहे हो तो फिर आप उसको आधा घंटा या 15 मिनट से रखने देना है, उससे ज़्यादा नहीं।
इससे क्या होता है, इससे ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाती है, हेड में ज़्यादा गर्मी, स्कल्प में ज़्यादा गर्मी के चक्कर में हेयर फॉलिंग ज़्यादा होती है। इसलिए आपको राइट टाइमिंग तक रखने देना है। DIY hair mask है, आपको घर में रेडीमेड बनाना पड़ेगा और बनाने के बाद आपको जो रिज़ल्ट मिलेगा वो देखने लायक होगा। लेकिन एक चीज़ है, ये DIY है, इससे आपको पहले वर्ष में ही पूरा अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा, आपका हेयर फॉलिंग पूरा बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको इसको रेगुलरली बेसिस में यूज़ करना है, मतलब हफ्ते में आपको इसको दो बार यूज़ करना है, तो आपको एक महीने में या तो फिर आधा महीने में, जिसका हेयर फॉलिंग जैसा हो रहा है, जिसका बहुत ज़्यादा हो रहा है उसका एक महीना लगेगा, जिसका कम हो रहा है उसका पंद्रह दिन में आपको देखने को मिल जाएगा कि रिज़ल्ट कैसा आ रहा है और आपकी हेयर फॉलिंग कम हुई या नहीं। एक्चुअली में हेयर फॉलिंग क्या होता है, हेयर फॉलिंग हो जाता है जो रूट्स के हेयर थोड़े से कम होते हैं, मतलब मैनेजेबल नहीं होते एंड वो टूट चुके हैं वहाँ से, तो वो सारी हेयर्स आपके पहले गिर जाती है। उसके बाद ही छोटे-छोटे जो हेयर्स, बेबी हेयर्स होते हैं, उससे ही आपकी हेयर ग्रोथ फिर से होती है, ठीक है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है, सब्र रख के काम करना है, नहीं तो आपको रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा। कोकोनट ऑयल के बारे में क्या बोलूँ तो वो अलग ही है। कोकोनट ऑयल के ऊपर मैं अलग करके एक वीडियो आपने आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और अलग-अलग भी बहुत सारे mask, hair mask, face mask या फेस के लिए बहुत सारे रेमेडी मैं आप लोगों के साथ बहुत जल्दी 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 शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे चैनल पे पहली बार है तो please do subscribe to my channel and press the bell icon. Subscribe नहीं करोगे तो आप लोगों को पता कैसे चलेगा कि मैंने कौन सा वीडियो डाला है और आप लोगों के लिए वो अच्छा है या नहीं। जैसे ये चीज़ आप यूज़ करो, मैं शेयर कर रही हूँ, वो चीज़ आप यूज़ करो, उसके बाद सेक्शन में आके ज़रूर बताना कि रिज़ल्ट आपको कैसा मिला, आप इससे कितने सेटिस्फाइड हुए, ठीक है। यूज़ करने के बाद आपको इस पैक से बहुत ज़्यादा ही प्यार हो जाने वाला है। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि यूज़ करके देखो। यूज़ नहीं करोगे, बहुत सारे प्रोडक्ट, बहुत सारे केमिकल प्रोडक्ट्स, बहुत कुछ आप लोग यूज़ करते हो, ये चीज़ भी एक बार यूज़ करके देखो। और मेरे हेयर में आप देख सकते हो कि कितना अच्छा एक हेल्दीनेस आप देख सकते हो, जिसके कारण मेरी हेयर केयर रूटीन है जो मैं फॉलो अप करते जा रही हूँ। वो आप लोगों के साथ तो मैं एक दिन में पूरा शेयर नहीं कर पाऊँगी ना, क्योंकि सच बताओ, कुछ भी चीज़ होने के लिए टाइम लगता है, तो उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। आप पेशेंस रख के कोई काम करोगे तो उसका फल आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। हेयर पूरे दिन में दस या बारह टूटे, ठीक है, ये लेकिन कॉमन चीज़ है, ये होता ही है, ये मेरे साथ भी होता है। मैं इतना सारा रेमेडी फॉलो करती हूँ, मेरा हेयर ऐसा है, हेल्दी है, लेकिन फिर भी होता है। ये नॉर्मल चीज़ें हैं, इसको लेके ज़्यादा सोचो मत कि हेयर फॉलिंग हो रहा है, हेयर फॉलिंग हो रहा है, ठीक है। और एक चीज़, दूसरी चीज़ है कि आपको इस रेमेडी को हफ्ते में मैंने कहा कि दो बार यूज़ करना है, लेकिन आप ऑफिस करते हो, जो भी करते हो, ठीक है, तो एक चीज़ आप कर सकते हो, एक दिन तो छुट्टी रहती है ना, संडे सैटरडे, जिसका जिस दिन हो उस दिन आपकी खुद की प्रॉपर केयर करो, एक दिन अपने लिए दो, तो फिर आपको दिखने को मिल जाएगा कि रिजल्ट कैसा मिलेगा। चीज़ है, ये जो रेमेडी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, ये जो पैक मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, वो आप नॉर्मली बच्चे लोग, बूढ़े लोग, जिनका भी हेयर फॉलिंग हो रहा है, वो सारे लोग यूज़ कर सकते हो। मेरे एज के हैं, मेरे से बड़े हैं, छोटे हैं, जो भी है, लेकिन मैं रिकमेंड करती हूँ हर चीज़ में कि आपकी एज जब नाइन टेन इयर्स हो जाएगी उसके बाद ही आप कोई भी चीज़ यूज़ करो। वो DIY भी हो सकता है, केमिकल वाली चीज़ें भी यूज़ करो, जो भी यूज़ करो उसके बाद यूज़ करो, उससे पहले नहीं। खुद के ऊपर काम करती है स्किन, हेयर जो भी है, जो है वो नेचुरल चीज़ें होती है, उसके ऊपर आप कुछ ज़्यादा नहीं करो तो ही अच्छा है। तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगी कि नहीं करना है। अब आप बोलोगे कि ये पैक क्या यूज़ नहीं कर सकते, वो नहीं है, DIY pack है, आप ज़रूर यूज़ कर सकते हो। आपके, आपको लग रहा है कि आपके बच्चे लोगों के ज़्यादा हेयर फॉलिंग हो रही है तो आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करती हूँ कि नाइन टेन ईयर्स के बाद आप कोई भी रेमेडी फॉलो करो। उससे पहले आप हेयर की कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कोई भी, आप नॉर्मली कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो। कोकोनट ऑयल में इतने सारे गुण हैं, इतने सारे, जो मैं आप लोगों के साथ एक अलग वीडियो में शेयर कर दूँगी, तो आपको उसमें देखने को मिल जाएगा कोकोनट ऑयल में क्या क्या है। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आपके बच्चे के प्रॉब्लम हो रही है तो आप कोकोनट ऑयल यूज़ करते रहो, करते रहो, आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो please do subscribe to my channel and press the bell icon, और मुझे सोशल मीडिया में भी फॉलो कर सकते हो, उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, so do check out and follow me. तो और मेरा एक सोशल मीडिया पे मेरा फेसबुक का एक पेज भी है, वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे बहुत सारे आपको वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, एक्स वाई जेड जिसके साथ भी मन चाहे, क्योंकि ये हेयर फॉलिंग के ऊपर वीडियो है और हेयर फॉलिंग अभी बहुत जनों के मतलब सबके ही हो रहे हैं। हम करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट व्लॉग में। आज के लिए इतना ही। Stay tuned and stay blessed. Bye bye.